हाँ जी, एक रिक्वेस्ट, वीडियो पूरी देखिएगा और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच पाए। आप इंडिया के अलावा किसी और देश से हैं तो अगर आपको हिंदी समझ आती है तो डेफिनेटली आप इसे एंजॉय करने वाले हैं और इसे बहुत कुछ सीखने वाले हैं। और लाइक कर देंगे तो आपके आसपास भी ये वीडियो जो है पहुंचनी शुरू हो जाएगी, आपके दोस्तों का भी भला हो जाएगा। एंड येस, अगर आप लोग ACCA की क्लासेस जो है वो लेना चाहते हैं किसी भी लेवल की, तो learn91.com पे जा सकते हैं। आपको बहुत सारा वैल्यू एडिशन बहुत कम प्राइस पे हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। कोई डिस्काउंट कोड्स वगैरह चल रहे होंगे तो वो आपको कमेंट बॉक्स में या डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अदरवाइज सिंपली learn91.com पे जाएं। वैसे ही प्राइसेस हमारे बहुत कम रहते हैं और हम लोग पूरी कोशिश करते हैं कि आप लोगों को काफ़ी सारी मेहनत करवाएं, आप लोगों को आपके प्रोफेशनल करियर में आगे बढ़ाएं। चलिए जी, अब वीडियो शुरू कर दीजिए और लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए, वरना पाप चढ़ जाएगा। ठीक है, ओके। हेलो मित्रों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का एक खास सेशन में जिसमें हम लोग चर्चा करेंगे कि आप अपने ACCA के स्किल लेवल के AA को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं अच्छे से और कैसे अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं। आपसे एक रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा, कॉपी और पेन मत लेके बैठिएगा, टाइपिंग कीजिएगा इसके नोट्स को भी, क्योंकि अगर आप टाइपिंग नहीं कर रहे हैं तो भाई साहब बहुत ज़्यादा गड़बड़ है। ACCA के एग्जाम्स में तो बहुत ज़्यादा गड़बड़ है। तो इसलिए जो भी नोट्स बनाने हो अपने पीसी पे बैठ के, लैपटॉप पे बैठ के, मतलब लिटरली उसको वजह से बैठ के नहीं, मतलब अपने पीसी और लैपटॉप पे टाइप करके जो है नोट्स बनाइएगा। सबसे पहले पेपर के स्ट्रक्चर की बात करते हैं। सेक्शन ए और हमारे पास है सेक्शन बी। और ऑडिट के पेपर की यही खास बात है auditing and assurance की कि भैया यहाँ पे ना सेक्शन ए आपका है थर्टी परसेंट, यानी ये तो मिलेंगे आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन या शॉर्ट क्वेश्चंस, जिसके अंदर आपको तीन केस स्टडीज आएंगी। हर केस स्टडी में पांच क्वेश्चन होंगे दो नंबर के ईच, राइट। यानी कि पाँच इंटू दो, दस इंटू तीन, टोटल थर्टी नंबर आपके ऐसे बनने वाले हैं। और उसके बाद सेक्शन बी, जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चों के पैर जो है थर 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 कांपते हैं, वो है क्या हमारा कंस्ट्रक्टेड रिस्पॉन्स और लॉन्ग क्वेश्चंस। और इसमें आपको तीन क्वेश्चन मिलते हैं, तीस नंबर का, बीस नंबर का और बीस नंबर का, और इस तरह से आपके सत्तर नंबर बन जाते हैं। चलिए आपसे एक सवाल पूछता हूँ, सबसे ज़्यादा बच्चे कौन से सेक्शन की वजह से फेल होते होंगे? सबसे ज़्यादा बच्चे कौन से सेक्शन की वजह से फेल होते होंगे, मुझे बताइए जल्दी से, बताइए जल्दी से। और सही जवाब अगर आपके मन में आ रहा है सेक्शन बी, तो मैं बता दूं कि वो गलत जवाब है। बच्चे फेल होते हैं सेक्शन ए की वजह से। जो सेक्शन ए में स्कोर नहीं करता वो ए में फेल हो जाता है, यानी सेक्शन ए जो है आपका मेक और ब्रेक बनाता है। मेरी बात को मानिए, सेक्शन ए में अगर आप ट्वेंटी मार्क्स स्कोर नहीं कर रहे तो आप पाप कर रहे हैं, पाप। अगर आप ट्वेंटी से ऊपर ले जा रहे हैं तो आप अपने पास होने के चांसेस को बढ़ाते जा रहे हैं, और आप अपने ट्वेंटी से अगर नीचे ले जा रहे हैं तो अपने पास होने के चांसेस को आप लोग घटाते जा रहे हैं। So always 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 try कि आप लोग इसे ट्वेंटी से ऊपर ले जाएं, जितनी ऊपर तक जा सकता है भाई, कोई लिमिट थोड़ा ना है। भगवान करे आपके तीस आए, अट्ठाईस आए, छब्बीस आए, चौबीस आए, मतलब सत्ताईस भी आए, ऐसे थोड़ा ना कि सिर्फ इवन नंबर ही आए, और भी आए, लेकिन पास हो जाने के चांसेस जो हैं यहाँ पे आपके बढ़ जाते हैं। उम्मीद करता हूँ कि ये बात क्लियर है। तो अपने माइंड को डे वन से समझाइए कि साहब सेक्शन ए में मुझे कम से कम नहीं तो ट्वेंटी तो लाने ही हैं, और ज़्यादा जितना हमें मार्क्स मिल जाएं उतना बढ़िया है। ये बात अगर आपको समझ आती है तो जुड़ जाइए साथ में और कमेंट बॉक्स में येस लिख दीजिएगा, साथ साथ में वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। अच्छा, देन कमेंट बॉक्स में येस किस लिए लिखोगे कि भाई मुझे बात समझ आ गई है। देन इसके बाद आप लोगों ने एक चीज़ जो है और मेरे साथ देखनी है कि हम कैसे कैसे जो है प्रिपरेशन कर सकते हैं। देखिए आपका पूरा डबल ए का सिलेबस इतने पार्ट्स में जो है वो डिवाइडेड है, राइट। ये वाला जो पार्ट है ना, ऑडिट फ्रेमवर्क एंड रेगुलेशन, ये वाला जो पार्ट है, इस पार्ट में से आपके हाई चांसेस हैं कि आपके जो हमने सेक्शन ए के क्वेश्चंस देखे वो बनेंगे। इस पार्ट में से आपके सेक्शन बी के क्वेश्चंस बनते हैं और इस वाले पार्ट में से भी जनरली स्पीकिंग सेक्शन ए और बी दोनों के ही बन सकते हैं। इसमें भी ए और बी दोनों ही बन सकते हैं, लेकिन ए के चांसेस जो हैं वो ज़्यादा होते हैं, ए के चांसेस जो हैं ज़्यादा होते हैं। और यहाँ तो मित्रों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, बी के चांसेस सबसे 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 ज़्यादा होते हैं। और ये तीन, तीन टॉपिक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट भी है, planning and risk assessment, internal control और ऑडिट एविडेंस। ओके, अब ज़रा मेरी बातों को बहुत ध्यान से सुनिएगा। ऑडिट फ्रेमवर्क एंड रेगुलेशन बच्चे इग्नोर करते हैं, फिर सेक्शन ए में पास नहीं होते हैं, और जब सेक्शन ए में पास नहीं होते हैं तो भाई साहब फिर सेक्शन बी में कहाँ से पास होंगे। सेक्शन बी में भी हमने नंबर लेने, ऐसा नहीं कि सेक्शन बी में नंबर ही नहीं लेने, लेकिन सेक्शन ए को बहुत अच्छी तरह तैयार करना है, तभी हम लोग जो है अपनी गेम बना पाएंगे। और सेक्शन ए क्यों बच्चों का वीक रह जाता है? क्योंकि वो इस वाले पार्ट ऑफ द सिलेबस पे ध्यान नहीं देते, इस वाले पार्ट ऑफ द सिलेबस पे ध्यान नहीं देते, वो सिर्फ ये पढ़ते रहते हैं। ये आएगा, ये सेक्शन बी में आएगा, पक्की बात है। और सेक्शन बी कंपैरेटिवली टफ होता है। क्यों? सेक्शन बी में मित्रों, दोस्तों, भाइयों, बहनों, राइटिंग प्रैक्टिस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा, और वो आप लोग करते नहीं हो। Everybody wants to go to heaven but nobody wants to die. ऐसा क्यों है मेरे भाई? आपको मेहनत करनी पड़ेगी। और सेक्शन बी के लिए, आप सेक्शन बी के लिए, मैं आगे सेक्शन बी के बारे में कुछ भी बताऊं उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर तुम लोगों ने पेपर पे लिख के प्रैक्टिस करनी है, अगर तुम लोग पेपर पे लिख के प्रैक्टिस कर रहे हो, भाई साहब सुनने में बहुत बुरा लग सकता है, बहुत बुरा, लेकिन मैं बोलूँगा ज़रूर, छोड़ दो ACCA, छोड़ दो ACCA। आपने डे वन से सेक्शन बी के आंसर्स की प्रैक्टिस अपने पास, आपके पास जो भी सॉफ्टवेयर हो, चाहे अभी आपके पास वर्ड हो, गूगल डॉक्स हो, या आपके पास ACCA का प्लेटफॉर्म आप यूज़ कर रहे हैं, टाइप करके करनी है, टाइप करके। ये हाथ है ना, हाथ उंगलियां टक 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 चलनी चाहिए, स्पीड होनी चाहिए, तभी अच्छे नंबर स्कोर कर पाओगे।
ओके, सो सेक्शन बी में आप लोगों की डे वन से जो है वो राइटिंग प्रैक्टिस जो है वो चेक होगी, आपका स्ट्रक्चरिंग ऑफ आंसर चेक होगा। सेक्शन बी से ही आप एक कोर प्रोफेशनल बनना शुरू होंगे, याद रख लीजिएगा। ये एमसीक्यू से कोई कोर प्रोफेशनल नहीं बनेगा बाबू। आइए देन, uh, तो बेसिक सिलेबस के बारे में मैंने बातचीत करी, ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। Section B as far as section B is concern, इन दोनों पार्ट में से जनरली, जनरली इन दोनों पार्टों में से आपको जो है वो सेक्शन ए के क्वेश्चंस मिलेंगे। बी भी आ सकता है, ऐसा कोई, ऐसा कोई ACCA ने कोई गाइडलाइन नहीं दी है कि इसमें से आएगा इसमें से बी आएगा, नहीं। ये मैं आपको अपने एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ जो मैंने डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम किट को मैं स्टडी कर पाया, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स को जो मैं देख पाया। Now why student fail in A, काय को फेल होते हैं बालक? Number one, poor time management, और इसका भी कारण बनता है आपका सेक्शन बी। सेक्शन बी में आप देखोगे बच्चों के मार्क्स जो हैं वो कम आ रहे हैं, वो टाइम ही नहीं मैनेज कर पाते, पेपर ही नहीं पूरा कर पाते। मैं आपको टाइम मैनेजमेंट के बारे में बताऊंगा। देन इस बात को अपने दिमाग में डालो, lack of practice, lack of writing practice, lack of typing practice, right, lack of practice leading to poor performance in section A. अब सेक्शन ए की तैयारी नहीं करी, सेक्शन ए की प्रैक्टिस नहीं करी आपने शॉर्ट क्वेश्चंस की, वहां पे फेलियर। आपने राइटिंग प्रैक्टिस नहीं करी, सेक्शन बी में failure. Section A is a scoring part. Section A बच्चों दिमाग में डाल लीजिए, सेक्शन ए में अगर आप स्कोर नहीं कर रहे हैं बहुत ज़्यादा गड़बड़ होने वाली, बहुत ज़्यादा। तो सेक्शन ए के लिए मैं आपको एक सिंपल रूल बताता हूँ। आपके पास, आपके पास दो मेजर पब्लिशर हैं, एक है कैप्लन और एक है बीबीबी। इन दोनों की आप लोग एग्जाम किट उठाइए और सेक्शन ए के जितने क्वेश्चन हैं, if I am not wrong Kaplan में आपको 200 के आसपास क्वेश्चन मिल जाएंगे सेक्शन ए के, कम से कम दो बार करके जाइए। बीबीबी को पकड़ लीजिए, जितने क्वेश्चन दे रखे हैं उसमें एग्जाम किट में सेक्शन ए के कम से कम दो बार करके जाइए, देखिए कैसे स्कोर नहीं करते हैं। और बहुत आसान है, अगर आपने क्लासेस देखी हुई है, एक आधी बार आपने, अ, स्टडी किट की रीडिंग करी हुई है, आप लोग 90% क्वेश्चन ऐसे सुभान अल्लाह तरीके से जो है वो सॉल्व कर जाओगे। और फिर तीसरी बात जो आती है जिसकी वजह से डबल ए में बच्चे फेल होते हैं, नो मॉक्स। नो मॉक्स मतलब अगेन नो मॉक्स की वजह से ही आप नो टाइम मैनेजमेंट जोन में चले जाते हैं, क्योंकि आपने टाइम मैनेज नहीं करना आता आपको। आप नो राइटिंग प्रैक्टिस जोन में चले जाते हैं क्योंकि आपको पता नहीं है कि भैया कितना, कितना जो है वो समय लगने वाला है राइटिंग में, है ना। और साथ ही साथ में, साथ ही साथ में ज़रा ध्यान दीजिएगा, इसी की वजह से आपको सेक्शन ए को, सेक्शन ए के क्वेश्चंस का आइडिया नहीं लग पाता। आप लगे रहते हो प्लानिंग पढ़ूंगा, रिस्क असेसमेंट पढ़ूंगा, इंटरनल अकाउंट पढ़ूंगा, ऑडिट एविडेंस पढ़ूंगा। नहीं, ऑडिट फ्रेमवर्क और रेगुलेशन कौन पढ़ेगा तुम्हारे बदले आके, मुझे बताओ जरा। दुष्ट आ जाओ, लीजिए। नाउ देखिए मैंने आपको क्या बोला, आपको ACCA के डबल ए एग्जाम को क्लियर करना है, ये आपके दिमाग में बसा होना चाहिए। Solve as much past year exam questions as possible. Exam kits उठाओ, शुरू हो जाओ। अगर आप सिर्फ क्लासेस देख रहे हैं, सिर्फ रीडिंग कर रहे हैं बुक्स की, आप पास नहीं होने वाले। क्वेश्चन सॉल्व करो। क्वेश्चन कैसे सॉल्व करो, मेरी बात को ध्यान से सुनना, बिना आंसर देखे सॉल्व करो।
बिना आंसर देखे सॉल्व करो, पहले सेक्शन ए को मजबूत करो, फिर सेक्शन बी को मजबूत करो। जब पूरा क्वेश्चन का आंसर दे दो उसके बाद आप लोग उठाओ और देखो भाई साहब कि कहाँ पे दिक्कत आ रही थी, कहाँ पे कहाँ पे जो है वो सही चीज़ें नहीं हो पा रही थी आपसे। ये चीज़ आपको समझनी पड़ेगी बाबू, अदरवाइज काम बनता हो मुझे यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा बिल्कुल भी। सो, एक बात बिल्कुल क्लियर है, जितने ज़्यादा आप लोग क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं उतने ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जैसे मैंने आपको बताया अपने फेमस पब्लिशर्स की आप लोग एग्जाम किट उठाएं और कम से कम दो बार सॉल्व करके जाएं। ये सिर्फ सेक्शन ए के लिए नहीं, सेक्शन बी के लिए भी है। और सॉल्व करते समय अगर आप लोग ऐसे कर रहे हैं कि ओह क्वेश्चन पढ़ लिया अब आंसर देख लेता हूँ, भाई साहब आप लोग प्रोफेशनल कोर्स के बच्चे हो, आपको प्रॉब्लम आएगी तो आप आंसर देखना थोड़ा भागो, आप आंसर पहले बनाओ, आप अपने आप के ये इसको चलने तो दो, आप सीधा आंसर देख लो कि क्या लड्डू तैयारी होगी तुम लोगों की, बोलो। तो पहले भाई साहब आंसर लिखो, मार्क कर लो, उसके बाद अपने आंसर्स चेक करो, उनकी रीजनिंग चेक करो, ठीक है जी। चलिए, और एक बात आपको बताऊं, एक खास बात आपको बता रहा हूं, स्पेशल टिप दे रहा हूं आपको। सेक्शन ए के क्वेश्चंस को जब आप कर रहे होंगे, ऑल्दो उसमें एग्जाम में रीजनिंग नहीं देनी होती है, लेकिन आपको जो भी करेक्ट आंसर लगता है मन में उसकी रीजनिंग ज़रूर बोलिए। इससे हो सकता है कि जो आपका आंसर गलत होने वाला था वो गलत नहीं होगा, क्योंकि आपने रीजनिंग बोली, कोई प्रॉब्लम थी तो वो आपको समझ आएगी और फिर जो है आप उसको चेंज कर पाएंगे। लीजिए, तो जितने ज़्यादा पास्ट ईयर एग्जाम क्वेश्चन हो सकते हैं सॉल्व कीजिए, एग्जाम किट्स उठाइए, दो दो बार सॉल्व कीजिए, और जो भी ACCA आपको एक तरह से मॉडल टेस्ट पेपर देता है या फिर एक अपनी वो कॉपीज़ निकालते हैं एग्जाम की, वो प्लीज़ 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 सॉल्व कीजिए, वो भी आपको एग्जाम किट्स में जो है वो मिल जाती है। कहानी का सार, practice as much questions as possible and try to practice them in the same environment जैसे आपका एग्जाम होना है, यानी कि कंप्यूटर्स पे, यानी कि आपको टाइप करना है, यानी कि आप लोगों को पेपर और पेन पे लिखना नहीं है। आइए नाउ अब क्या बात है यहाँ पे, ज़रा ध्यान से देखिए। ए ए के एग्जाम्स को क्लियर करने के लिए आपको रीडिंग स्किल्स ज़बरदस्त चाहिए और साथ साथ में कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स, बल्कि किसी भी एग्जाम को क्लियर करने के लिए रीडिंग और कॉम्प्रिहेंशन स्किल चाहिए। ए ए में पर्टिकुलरली एक स्किल और ऐड हो जाता है और वो है मित्रों राइटिंग। तो reading, comprehension and then writing, ये तीन चीज़ें आपको पास कराएगी। रीडिंग स्किल्स मैं आपको बता रहा हूँ, देखो ये वीडियो अगर आप, आप अपने एग्जाम से दो तीन महीने पहले देख रहे हो ना, तो भैया भगवान के बच्चे हो, ब्लेस्ड हो, लग जाओ अभी से। दिन में आपने आपको ना एक खूंखार रीडर बनना है, और readers are leaders, always remember. पढ़ो, जितनी रीडिंग कर सकते हो करो, अच्छी किताबें पढ़ो, ACCA की अपने सिलेबस की चीज़ें पढ़ो, न्यूज़पेपर पढ़ो, पढ़ो, पढ़ते रहो। जितना आप रीड करोगे ना उतना ज़्यादा ये धीरे धीरे बढ़ता है। ऐसा नहीं कि आज मैंने आपके यहाँ मुगली गुट्टी पिला दी, बेटा कल से तू बहुत अच्छा पढ़ने लग जाएगा, नहीं। आपको पता है एक बात मैं बोलता हूँ, जो लोग ACCA कर रहे हैं, जिनकी स्कूलिंग बढ़िया हुई है, जिनका स्कूल बैकग्राउंड बढ़िया है, उनको ACCA में दिक्कत नहीं आती है।
जिनकी अंग्रेजी में थोड़ी सी प्रॉब्लम है ना, because of the schooling background और any other reason whatsoever, they are facing serious problem. क्यों? उनकी रीडिंग सही नहीं है। अच्छा, पढ़ने के साथ साथ कॉम्प्रिहेंशन, कॉम्प्रिहेंशन मतलब understanding what you have read, तो आपको कॉम्प्रिहेंशन अपना सुधारना पड़ेगा। और ये सब प्रैक्टिस का गेम है बाबू, ये सब प्रैक्टिस का गेम है। और उसके बाद राइटिंग, क्योंकि भैया सेक्शन भी सत्तर नंबर का है, सत्तर नंबर आपके <coughs> पूरे पूरे राइटिंग पे डिपेंडेंट है। और मैंने साफ लिखा है, reading, comprehension, writing, you can develop them only by, only and only by practice, right. और राइटिंग में आपको टाइम मैनेजमेंट बहुत ज़रूरी है। और देखिए ये तीनों ही चीज़ें आपकी टाइम मैनेजमेंट कंट्रीब्यूट करेंगी। अगर आपकी रीडिंग स्किल अच्छे नहीं, धीरे धीरे पढ़ रहे हो, भाई साहब समय निकल गया, आपका पेपर ही नहीं पढ़ पा रहे आप। कॉम्प्रिहेंशन अच्छा नहीं है, पढ़ तो बहुत फास्ट लिया आप लोगों ने, लेकिन आप लोग समझ नहीं पा रहे कि वो मांग क्या रहा है, उसको बार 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 रीड करना पड़ रहा है। और राइटिंग स्पीड अच्छी नहीं है तो भाई साहब परफॉर्मेंस ही आपकी स्लो चल रही है। देखिए time management is of supreme importance in double A. Simple rule है 1.6 मिनट पर मार्क। कई लोग इसे 1.8 बोलते हैं, मैं 1.6 बोलता हूँ। क्यों भैया? नॉर्मल लॉस भी मैं अकाउंट फॉर करके चलता हूँ कि अगर आपको तीन घंटे मिल रहे हैं तो आप पाँच दस मिनट बीस मिनट जो है इधर उधर देखने में गवा दोगे, या थोड़े बहुत आपके सोचने में, सेल्फ टॉक में भी जो है वो वेस्ट हो सकते हैं, राइट। तो इसको फॉलो कीजिए अपनी। जब आप मॉक टेस्ट दे रहे हो, जब आप प्रैक्टिस कर रहे हो, जब भी आप कोई क्वेश्चन कर रहे हो, always log, always log your performance. What is logging your performance? वो देखते हो ना vlogging, hey guys what's up, कैसे हैं आप लोग। What is vlogging? मैं अपनी लाइफ को लॉग बना रहा हूँ कि मैंने अपनी लाइफ में इस दिन में आज क्या क्या किया। ऐसे आप लोग जब क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर रहे होते हैं तो आप लोगों को भी एक लॉग क्रिएट करना है। लॉग कैसे क्रिएट करना है? अपने एग्जाम किट का जो भी आप क्वेश्चन उठाते हैं उसे रीड करने में, आंसर्स देने में कितने समय लगे। आप जब क्वेश्चन करना शुरू, शुरू करें, स्टॉप वॉच ऑन कर दीजिए। ये करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा बाबा। इसी से if you can not measure your performance, you can not optimize it, as simple as that. आप उसे मेजर नहीं कर सकते, आप उसे ऑप्टिमाइज कैसे करेंगे, बेस्ट कैसे बनाएंगे, ये आपको करना पड़ेगा। तो आप एक काम करेंगे, आप लोग जो है अपनी परफॉर्मेंस का लॉग बनाएंगे कि अच्छा क्वेश्चन नंबर वन मैंने किया, ये पाँच, ये अपना वो दस नंबर वाला क्वेश्चन था, इसे मुझे रीड करने में, आंसर्स देने में मान लो दस मिनट लगे, पंद्रह मिनट लगे, बीस मिनट लगे, जितने भी लगे लिखो। और आपके पास वो लॉग ऐसा मेंटेन रहेगा जब मैंने फर्स्ट टाइम किया तो इतने मिनट लगे, फिर सेकंड टाइम जब आप कुछ समय बाद आएंगे, ऑब्वियसली मुझे पक्का पता है आंसर्स याद नहीं रहते हैं इतने इतने समय बाद, फिर आप देखिए कि आप में, आपके अंदर कितना चेंज आया, आप कितने समय में उसको कर पा रहे हैं, राइट। तो logging, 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 not vlogging, logging your practice is very important. आप प्लीज़ प्रैक्टिस करें और साथ में लॉग करें तो आप टाइम मैनेजमेंट अच्छे से कर पाएंगे। आप लोग ये रूल याद रखें, for every mark you have around one point six minute, बीस नंबर के क्वेश्चन के लिए आपके पास बत्तीस मिनट के आसपास जो है वो बनते हैं। आइए देन सेक्शन ए के लिए मेरी क्या टिप्स हैं आपके लिए। देखो भाई, सेक्शन ए में कोई भी क्वेश्चन तुमने अनआंसर्ड छोड़ना ही नहीं है। नेगेटिव मार्किंग है क्या? नहीं बताओ मुझे, बताओ नेगेटिव मार्किंग है? अरे बताओ भैया, नेगेटिव मार्किंग है क्या? Answer is no. और जब नेगेटिव मार्किंग नहीं है और तुम क्वेश्चन छोड़ के आ रहे हो तो भैया लिखवा के घूम रहे हो और कोई बात नहीं है।
सो प्लीज़ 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 कोई क्वेश्चन भी आपने अनआंसर नहीं छोड़ना है। अगर आपको नहीं आ रहा समझ में तो आप एलिमिनेशन करना शुरू कीजिए। एलिमिनेशन क्या होता है? फॉर एग्जाम्पल मैं आपसे पूछता हूँ, मेरे घर में फरीदाबाद में रहता हूँ, फरीदाबाद से पुणे का डिस्टेंस कितना है? फरीदाबाद से पुणे का डिस्टेंस कितना है? दो ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन दे हैं, चार में से दो ही हैं, सौ मीटर, डेढ़ सौ मीटर। अरे ये तो पक्का गलत है ना बाबू, ये तो पक्का गलत है, एलिमिनेट कर दो ऐसे ऑप्शंस को। तो आपको कुछ श्योर शॉर्ट ऑप्शंस दिखते हैं जो गलत होते हैं, उनको एलिमिनेट कर दीजिए। और जैसे आप सोचिए आपने चार में से दो ऑप्शन एलिमिनेट कर दिए, अब दो ही तो बच गए, फिफ्टी परसेंट चांस है आपके ठीक होने के। ओके, पहले ट्वेंटी फाइव परसेंट थे जब चार ऑप्शन थे, अब सिर्फ अब आपने दो एलिमिनेट कर दिए, फिफ्टी परसेंट चांस हो गए, राइट। तो आपने अगर नहीं आता आपको, आप एलिमिनेशन मेथड यूज़ करने की कोशिश कीजिए, आप गेस वर्क करके आ जाइए, एजुकेटेड गेस करके आ जाइए, मतलब सोचा समझा हुआ गेस होना चाहिए, ऐसा नहीं करना अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो ये ठीक लग रहा है इसको कर दो, नहीं ऐसा नहीं चाहिए बाबू हमें। ओके, देन एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप आप लोगों के लिए, अगर आपने स्टडी टेक्स्ट अच्छे से पढ़ लिया है, उसके बाद जब आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने बैठे हैं तो डे वन से अपनी प्रैक्टिस ऐसे बनाएं कि केस स्टडी ना पढ़ के, केस ना पढ़ के सीधा क्वेश्चन पढ़ लो, सीधा क्वेश्चन रीड कर डालो, सीधा देखा जाएगा। आपको हैरानी होगी ये जान के, अगर मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊं आपको, मैंने इवन लॉग बनाया इस चीज़ का कि कितने क्वेश्चंस, कितने ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मैं डायरेक्टली कर पा रहा हूं बिना केस स्टडी की मदद लिए हुए। तो हर, मान लो मैंने 50 क्वेश्चन सॉल्व किए थे, 50 क्वेश्चंस का मतलब होता है हर क्वेश्चन के अंदर 50 क्वेश्चन का मतलब है बेसिकली मैंने 10 केस स्टडी सॉल्व करी कि हर केस स्टडी के अंदर 5 क्वेश्चंस थे। अब आप ये मान के चलो कि इन 50 में से 20 से 24 क्वेश्चंस तो ऐसे थे जिनके लिए मुझे केस स्टडी पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ी, राइट। तो एक उससे फायदा क्या होगा, मेरी बात सुनिए, उससे फायदा क्या होगा, टाइम बचा है, टाइम बचेगा, पक्की बात है, राइट। उसके बाद, उसके बाद जब आप क्वेश्चन पढ़ के केस स्टडी पढ़ते हैं तो आप एक तरीके से इन्वेस्टिगेटिव मोड में चले जाते हैं, आप उस क्वेश्चन का आंसर ढूंढ रहे होते हैं, राइट। तो हमेशा start reading the questions directly, then read the case scenario, and there will be certain time savers. जैसे मैंने बताया टाइम सेवर होंगे, कुछ क्वेश्चंस का आंसर आपको देखते ही पता होगा इसका आंसर तो यही होना है, ऑप्शन में मिल जाएगा, मार्क कर देना। लेकिन बी वेरी केयरफुल, आसपास वाले ऑप्शंस देख लेना, क्वेश्चन अच्छे से समझ लेना। कभी-कभी एजम्पशन पे काम करने में भी गड़बड़ हो जाती है, राइट। लीजिए, और कुछ होंगे जो टाइम कंज्यूम करेंगे। ऑल इन ऑल 10 नंबर का क्वेश्चन हमने कितने में करना है, दस into one point six is equal to सोलह मिनट में करना है। अगर आप इन क्वेश्चंस में समय बचा पाए, अगर आप इन क्वेश्चंस को, जो तीन क्वेश्चंस आपके पास आएंगे ऐसे दस दस नंबर वाले, सोचो अगर आप ये बारह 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 में कर पाए, आपने हर क्वेश्चन में चार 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 मिनट बचा लिए, यानी कि बेटा आपने बारह मिनट बचा लिए किसके लिए, अपने सेक्शन बी के लिए, राइट। और ये सब सब का सब गेम बच्चों प्रैक्टिस का है। सेक्शन बी टाइप क्वेश्चन में क्या करेंगे, रिक्वायरमेंट्स को अच्छे से पढ़ें, वही वर्ब अच्छे से पढ़ें कि आपसे क्या करने को कह रहे हैं वो लोग, डिस्कस, एक्शन, ये सारी चीज़ें ना आपको यहाँ मिलेंगी। वर्ब क्या होते हैं, एक्शन वर्ड, तो क्या बोल रहे हैं आपसे, उसकी रिक्वायरमेंट क्या है, वो आपसे क्या करने को कह रहे हैं, कमेंट।
राइट। तो वो सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पढ़ें, मार्क कर लें, वो आपसे क्या ढूंढने को कह रहे हैं। वो आपसे कह रहे हैं बताओ जी इंटरनल कंट्रोल वीकनेस क्या है, तुम बता रहे हो मटेरियल मिसस्टेटमेंट क्या होती है, मटे-, इसमें मिसस्टेटमेंट क्या हो गई है इनके अकाउंट्स में। ओके, तो रिक्वायरमेंट समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। रिक्वायरमेंट को हमेशा मार्क कर लीजिए, आपके पास हाईलाइटर का ऑप्शन आता है, आप उसे हाईलाइट कर लीजिए कि भैया दिस इज़ द रिक्वायरमेंट. अगर क्वेश्चन में आपको कुछ ऐसा लगता है कि नहीं यार यहाँ तो कुछ मिसिंग है, आप अपने अजम्पशंस ले सकते हैं। मैं जब आपके साथ क्वेश्चन सॉल्व करने बैठूंगा मैं आपको इन सबके एग्जाम्पल्स दूंगा। और अपने देखो ACCA आपसे चाहता है कि भैया तुम ऑडिटर की तरह बिहेव करो, तुम्हें अपने कमेंट्स देने ज़रूरी हैं, अपनी वैल्यू एडिशन ज़रूर दे के आएँ। फॉर एग्जाम्पल आपसे पूछा है कि बताओ जी इस पर्टिकुलर केस स्टडी में चार कंट्रोल रिस्क बताओ, तो कंट्रोल रिस्क आपको बताना पड़ेगा कि कंट्रोल रिस्क क्या है, उसकी वजह से क्या हो सकता है, और, और सजेशन भी दे के आओ कि भैया ये कंट्रोल रिस्क कैसे जो है दूर किया जाए। ओके, मैं आगे आपको दिखाऊंगा मार्किंग स्कीम में कि कैसे मार्क्स मिलते हैं। Make your answer understandable by writing short, crisp and clear sentences. देखो हो सकता है, मैं फिर बोल रहा हूँ, अगर आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है तो बेटा मैंने आपको बोला आप रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और राइटिंग की प्रैक्टिस कीजिए। रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन और राइटिंग की प्रैक्टिस करेंगे और उसके बाद आप प्रैक्टिस कीजिए अपने आंसर्स लिखने की। और आंसर ज़रूरी नहीं है कि आप भाई साहब एक पै-, अब कभी भी ऐसा मत करो पैराग्राफ शुरू किया खत्म करना ही भूल गए, उसी में रायता फैलाए जा रहे हो। नहीं भाई, शॉर्ट क्रिस्प आंसर लिखो, दो लाइन का एक पैराग्राफ चेंज कर दो, फिर नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाओ, दो लाइन का एक पैराग्राफ चेंज कर दो। और ये मत सोचो इंग्लिश में पीएचडी करनी है, इंग्लिश में बस हमें अपने रेलेवेंट आंसर्स लिखने हैं। आप ऐसी इंग्लिश में लिख के आए जो आपको समझ आती है। ऑब्वियसली कीवर्ड्स की हमें ज़रूरत है, लेकिन उसके आगे पीछे और ज़्यादा धुआंधार अंग्रेजी मारने की ज़रूरत नहीं है, बड़े-बड़े पैराग्राफ बनाने की ज़रूरत नहीं है। आइए, तो शॉर्ट क्रिस्प और क्लियर सेंटेंसेस लिखें, कोई टेंशन की बात नहीं है। देन बात करते हैं हम लोग सेक्शन बी टाइप क्वेश्चन की, और आगे हमें क्या क्या करना है। अगेन वही आपकी प्रेजेंटेशन अच्छी होनी चाहिए, जैसे मैंने बताया पैरा पॉइंट्स बनाएं छोटे छोटे से, और रिक्वायरमेंट को हमेशा रेफर करें। अननेसेसरी क्वेश्चन से टाइम लाइंस उठा के रिपीट ना करें, it is waste of time, हमारे पास टाइम बहुत ज़्यादा कम है। रिक्वायरमेंट्स तो मैंने आपको बता ही दिया कि जैसे मैं बता रहा था सेक्शन ए वाले क्वेश्चन में पहले जाके क्वेश्चंस पढ़ लो, ऐसे ही सेक्शन बी वाले क्वेश्चन में भी आप लोग क्वेश्चन रीडिंग कर सकते हैं। और जो सबसे आसान लग रहा हो, हो सकता है किसी को सब्सटैंटिव प्रोसीजर लगाने सबसे ज़्यादा आसान लगते हो, किसी को कंट्रोल डेफिशिएंसी ढूंढना सबसे आसान लगती हो, किसी को कंट्रोल्स ढूंढने सबसे आसान लगते हो। तो जो सबसे आसान आपको क्वेश्चन लग रहा हो आपने वो उठाना है और उससे जो है शुरुआत करनी है। और जैसा मैंने बताया आपकी सबसे ज़्यादा वेटेज जो है एग्जाम में planning, risk assessment, internal control और ऑडिट एविडेंस से है। लेकिन याद रखिएगा सेक्शन ए में सबसे ज़्यादा आपके ये वाले पार्ट्स पूछे जाते हैं जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा था, framework and regulation, review and reporting. मैं ये नहीं कह रहा कि ये नहीं आएंगे, ये भी आ सकते हैं, लेकिन framework, regulation, review and reporting ये बहुत ज़्यादा जो है ज़रूरी है अगर आप लोग पास करना चाहते हैं। चलिए अब कुछ क्वेश्चन आंसर की जो है बात कर लेते हैं। जब आप, अ, डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन लिखते हैं तो आपके पास जब ऑडिट रिस्क का क्वेश्चन आएगा, ऑडिट रिस्क बताएं जी, तो आप लोगों ने सबसे पहले तो ये बताना है हर रिस्क में कि इस रिस्क से कौन सा फाइनेंशियल स्टेटमेंट का आइटम इंपैक्टेड है, एरिया कौन सा इंपैक्ट है। For example inventory, for example जो व्यक्ति जो है इन्वेंट्री रिसीव करता है वही उसकी एंट्री करता है, वही पैसे रिसीव कर लेता है या वही पैसे पे कर देता है। <coughs> तो इस केस में भाई कंट्रोल रिस्क है, इन्वेंट्री पे इसका इन्वेंट्री इंपैक्ट हो रही है, राइट। इन्वेंट्री में क्या क्या चीज़ें जो है वो इंपैक्ट हो सकती है, कौन सी असर्शन इंपैक्ट हो सकती है, कौन सा रिस्क है, इससे अंडर वैल्यू ओवर वैल्यू किस तरह का रिस्क बन रहा है और कौन सा रिस्क है, इनहेरेंट है, कंट्रोल है, डिटेक्शन रिस्क है। मतलब आपको उसको हर तरफ से एनालाइज करना है, कौन से एरिया पे इंपैक्ट हो रहा है, उस एरिया में कौन सी असर्शन पे इंपैक्ट हो रहा है, किस तरह का रिस्क है, अंडर वैल्यू का, ओवर वैल्यू का, अंडर स्टेटमेंट का, ओवर स्टेटमेंट का, और साथ साथ में आपको ये भी बताना है कि भैया ये इनहेरेंट रिस्क है, कंट्रोल रिस्क है, डिटेक्शन रिस्क है, किस तरह का रिस्क है, राइट। हम ये सारे क्वेश्चंस करेंगे, मैं आपको एग्जांपल साथ साथ देता जाऊंगा, लेकिन आप याद रखिए कि ये स्लाइड में जो लिखा है ना, ये एलिमेंट्स आपके रिटर्न आंसर में दिखने चाहिए। आइए, देन ऐसे ही कंट्रोल डेफिशिएंसी क्वेश्चन आया आपसे, आपको पूरा केस स्टडी दे देंगे, बोलेंगे बताओ जी इसमें कंट्रोल डेफिशिएंसीज कहाँ कहाँ पे है, तो आप कंट्रोल डेफिशिएंसी आइडेंटिफाई करेंगे। फॉर एग्जांपल आप बोलोगे सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी नहीं है, आधा नंबर। फिर सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी ना होने के कारण क्या हो सकता है, for example loss of revenue हो सकता है, या फिर कोई हो सकता है कि भाई सेल जो है वो हो, पैसा आए लेकिन रिकॉर्ड ना हो, आधा नंबर। फिर आपका रिकमेंडेशन, फिर आपका recommendation measure to come overcome it, उसका एक नंबर। ओके, ऐसे ही आपको कंट्रोल आइडेंटिफिकेशन और टेस्ट ऑफ कंट्रोल के क्वेश्चन आते हैं, तो आप कंट्रोल आइडेंटिफाई करेंगे, अच्छा जी यहाँ पे इन्होंने सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी प्रॉपर कर रखा है, ओके कंट्रोल आइडेंटिफाइड। फिर सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी से क्या हो रहा है और कैसे जो है वो मटीरियल मिसस्टेटमेंट को रोकने में मदद कर रहा है, आधा नंबर। फिर ऑडिटर उस सेग्रीगेशन ऑफ ड्यूटी को कैसे टेस्ट करने वाला है, एक नंबर। ओके, ऑडिटर रीपरफॉर्मेंस करेगा या कोई और प्रोसीजर वो लगाएगा, तो सारी की सारी चीज़ें जो हैं आपको प्रॉपरली लिखनी है। ये बच्चों ये जो स्लाइड्स हैं ना सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको तो टाइप करके रख लो अपने पास। Okay, then audit evidence question आया तो आपको सबसे पहले बताना पड़ेगा भैया ऑडिट प्रोसीजर कौन सा लगा रहे हो आप, right. A E I O U reperform, analytical procedure, ये सारी चीज़ पढ़े ना, A E I O U reperform, external confirmation, कौन सा ऑडिट प्रोसीजर आप लोग लगा रहे हो, सोर्स ऑफ एविडेंस क्या होगा, कोई डॉक्यूमेंट है, रजिस्टर है, क्या है, पर्पस ऑफ टेस्ट क्या है, यानी कौन सी असर्शन जो है आप लोग चेक करने वाले हो, और साथ साथ में आपने प्रोसीजर परफॉर्म कैसे करना है, ऑडिटर क्या करेगा, ऑडिटर रिटर्न रिप्रेजेंटेशन मांगेगा, ऑडिटर जो है एक्सटर्नल कंफर्मेशन लेगा तो कैसे लेगा, क्या उसके स्टेप्स रहने वाले हैं, बेसिक आइडिया, राइट। तो ऑडिट एविडेंस क्वेश्चन जो है इस तरीके से होगा। और जितने भी क्वेश्चन आप प्रैक्टिस करते हैं ये दिमाग में उठा लीजिए कि कम से कम आपके मिनिमम हर प्रैक्टिस में आपके 50% आंसर्स राइट आने चाहिए, तभी आप अपने आप को प्रिपेयर्ड समझिए। अदरवाइज आप लोग प्रिपेयर्ड नहीं हैं अपने डबल ए के एग्जाम्स के लिए। जाके वहां पे मत बैठ जाओ भाई साहब बिना प्रिपरेशन के, आपको भी दिक्कत, हमें भी दिक्कत, आपके माता पिता को भी दिक्कत, पैसा भी जाता है, समय भी जाता है। अगर आप जब एग्जाम किट सॉल्व कर रहे हैं, आप पहली बार करेंगे हो सकता है आपके 30-40% राइट आ रहे हो, लेकिन जब आप दूसरी तीसरी बार सॉल्व करने बैठ रहे हैं आपके 60-70% राइट आने चाहिए, और तब देखना क्या बात बनेगी, तब आप एग्जाम में पक्का पास हो गए।
राइट। चलिए जी, उम्मीद करता हूँ आपने यहाँ से कुछ सीखा। उम्मीद करता हूँ कि इन बातों को आप लोग फॉलो करेंगे। बिना एग्जाम किट करे, बिना मॉक टेस्ट दिए, बिना प्रैक्टिस किए एग्जाम में मत जाइए। राइटिंग प्रैक्टिस कीजिए अपने कंप्यूटर्स और लैपटॉप्स पे बैठ के, और साथ-साथ में क्लासेस अच्छे से देखिए। जितनी ज़्यादा आपने रीडिंग, कॉम्प्रिहेंशन और राइटिंग सुधारनी है, उतनी ज़्यादा आपके मार्क्स जो है वो बढ़ जाने हैं एग्जाम में। चलिए जी, with this note guys, thank you very much, stay connected, stay ahead, जय हिंद। और हाँ मित्रों, सीखते रहें क्योंकि सीखना शुरू तो जीतना शुरू। Bye bye and take care, God bless you all.